Friends, welcome to teachers empire. इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा Grammar के कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQ को, जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आपके LECTURER के exam के लिए। ये MCQ ज़रूरी नहीं है कि सभी आपको आएँ, लेकिन कुछ आपको ज़रूर आने चाहिए, ठीक है। तो शुरुआत करता हूँ बेसिक से Grammar के क्वेश्चन से। आपको बताया कि आपको Grammar कम से कम 3 से 40 नंबर का पूछा जाएगा। कवर करता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन को। 47 क्वेश्चन है, health is too important to be discarded, disposed, neglected या डिटेस्टेड। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करूंगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा नेग्लेक्टेड। अदर वर्ड्स की अगर बात करूं तो आपको बताया कि डिस्पोज का मतलब क्या होता है, फेंकना। दूसरा आपका डिटेस्ट का मतलब होता है क्या, डिसलाइक करना, किसी को नापसंद करना, वो क्या हुआ आपका डिटेस्टेड हुआ, ठीक है। और नेग्लेक्टेड इसका सही आंसर होगा health is too important to be neglected. Next, क्योंकि टू किसका काम करता है, नेगेटिव सेंस का काम करता है। जो टी ओ ओ वाला टू है वो क्या है, नहीं वाला, ठीक है। यानी हेल्थ उतनी, आ, मतलब हेल्थ नेगलेक्ट करने के लायक इंपॉर्टेंट नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। टू यहाँ पे नेगेटिव सेंस देगा, ठीक है। Health is too important to be neglected, यानी हेल्थ नेगलेक्ट करने के लायक नहीं है। नेक्स्ट आता है आपका 48 question, I was dash paying to the toll tax. I was dash paying to the toll tax, काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा, पूछा गया है। तो आई वॉज फ्री फ्रॉम या एक्सोनरेटेड फ्रॉम, एग्जेम्प्टेड फ्रॉम या एक्सपो या एक्सपोज फ्रॉम। तो जो इसका सही आंसर है option number 3, option number C इसका सही आंसर है exempted from. I was exempted from paying the toll tax, ठीक है। अगर मैं अदर ऑप्शंस की बात करूं तो एक्सोनरेट फ्रॉम का मतलब होता है जब हम किसी दोष से मुक्ति पाते हैं, ठीक है, पापों को धोना या आपका प्रायश्चित करना, तो हम वहाँ पे एक्सोनरेटेड वर्ड इस्तेमाल करते हैं। एग्जेम्प्टेड फ्रॉम हम कहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पे हम किसी चार्ज से मुक्त हो रहे हो, किसी टैक्स से मुक्त हो रहे हो, ठीक है। हम इसके लिए W A I V E waive word का भी यूज़ करते हैं, ठीक है। वे वर्ड का मतलब क्या होता है, किसी चार्ज से मुक्त होना, ठीक है। और ध्यान रखिएगा एग्जेम्प्टेड के साथ हमेशा फ्रॉम प्रीपोजिशन आएगी, ठीक है। ऐसी एक्सोनरेटेड, ऐसी एक्सोनरेटेड के साथ भी हमेशा फ्रॉम प्रीपोजिशन आएगी। बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है I am dash this crime, I am dash this crime, ignorant on, innocent of, indebted of या इग्नोरिंग। इसका सही आंसर होगा I am innocent of this crime, मतलब मैं इनसे, अ, मैं इस क्राइम से अनभिज्ञ हूँ, ठीक है। इनोसेंट ऑफ दिस क्राइम मतलब मैं इसमें, अ, क्या कहते हैं, बेगुनाह हूँ, ठीक है, मैं इस क्राइम में बेगुनाह हूँ, ठीक है। I am innocent of this crime, तो इनोसेंट के साथ हमेशा ऑफ प्रीपोजिशन आती है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पे आपका इग्नोरेंट ऑन और इनेप्टेड टू, ये गलत होगा, ठीक है। तो इनोसेंट ऑफ इसका सही आंसर होगा। इंडेप्टेड टू का मतलब तो होता है कि मैं उसके लिए कृतज्ञ हूँ टाइप का, ठीक है, तो ये गलत होगा। तो इसका सही आंसर होगा बी, यानी I am innocent of this crime. Next question आपके पास, many important projects have been reach the final stage of. Option A है आपके पास अकम्प्लिशमेंट, इनिशिएशन, ठीक है, और रिजोल्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन। तो आपको पता है अकम्प्लिशमेंट का मतलब होता है कोई काम अगर पूरा हो चुका है, यानी कोई काम पूरा होकर ख़त्म हो चुका होता है, तो हम कहते हैं ये हमारी अकम्प्लिशमेंट है, ये हमारी उपलब्धि है। तो ये तो ये नहीं होगा। यहाँ पे जो सही आंसर होगा इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। Many important projects have reached the final stage of implementation, यानी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट यानी इम्प्लीमेंटेशन यानी लागू करने की फाइनल स्टेज तक पहुँच चुके हैं, तो यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन इसका सही आंसर होगा, ठीक है।
अकम्प्लिशमेंट का मतलब ये होता है कि कोई काम पूरा हो चुका है, ठीक है। और रिजोल्यूशन का मतलब क्या होता है, शपथ लेना, ठीक है। और इनिशिएशन का मतलब होता है शुरुआत होना, ठीक है। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट फिल इन द ब्लैंक्स आपके पास है, one of the reasons the impressionistic cause such a scandal was dash their colours were too bright. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपसे क्वेश्चन फिर से आप पढ़िए, one of the reasons the impressionistic cause such a scandal was dash their colours were too bright. तो due to their colours were too bright, ठीक है। हिंदी में आप थोड़ा सा इसका मतलब समझने की कोशिश करेंगे सेंटेंस का, तब आपके ऐसे क्वेश्चन सही लगेंगे। ज़रूरी नहीं है कि सभी को आए, मैं फिर से कह रहा हूँ ये क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा आपके LECTURER के लेवल का ही है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी को आए, ठीक है। और सारे क्वेश्चन आपको आए ज़रूरी नहीं है। इन क्वेश्चन को देखना, देख के आपने डिमोरलाइज नहीं होना है, आपने बहुत पढ़ा है, आपकी मेहनत बहुत अच्छी है, और आप भी अगर मुझे कोई वीडियो दिखाएंगे तो मुझे भी सारे नहीं आएंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ड्यू टू। अब यहाँ पे बिकॉज ऑफ क्यों, क्यों नहीं होगा, बिकॉज क्यों नहीं होगा, बिकॉज आपका एक कंजंक्शन का काम करता है, ठीक है। और यहाँ पे, अ, because this colour were too bright, because this colour were too bright, यहाँ पे बिकॉज ही होगा। थोड़ा सा आप मुझे देखने दीजिएगा, यहाँ पे वन ऑफ द रीजंस, आपको पता है रीजंस के साथ जहाँ पे आता है द रीज़न के साथ हम, अ, हम बिकॉज नहीं लगाते हैं, द रीज़न के साथ हमारा बिकॉज नहीं लगता। लेकिन आप यहाँ पे अगर ध्यान से देखें, यहाँ पे आपको वन ऑफ द रीज़न दिया है, वन ऑफ द रीज़न के साथ बिकॉज लग सकता है, तो इसलिए इसका सी आंसर सही होगा। One of the reason the impressionistic caused such a scandal was because their colours were too bright, because their colours were too bright. तो यहाँ पे बिकॉज सही आंसर होगा। और अगर आप वैसे भी देखें तो यहाँ पे आपको दिया गया है their colours were too bright, तो ड्यू टू तो क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आता है। और आप यहाँ पे देखें तो कलर्स क्या है, नाउन है, और ये क्या है, वर्ब है, और एक नाउन और एक वर्ब आते हैं। तो यहाँ पे इसको जोड़ने का काम कौन करेगा, किसी कंजंक्शन को हमको यहाँ पे लाना पड़ेगा, तो बिकॉज इसका सही आंसर होगा because their colours were too bright, ठीक है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये नाउन है और ये वर्ब है, और नाउन और वर्ब जहाँ पे आते हैं वो एक क्लॉज बनाते हैं, और क्लॉज को जोड़ने के लिए हमें एक कंजंक्शन चाहिए होता है, ठीक है। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये तो क्लॉज टेस्ट है, ये हम नहीं करेंगे। अब मैं बढ़ता हूँ सीधे कुछ वोकैब वाले पोर्शन की ओर, और वोकैब वाला पोर्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। और फिर हम फ्रेज में आएंगे, और ज़्यादा वोकैब नहीं आएंगे, ध्यान रखिएगा। जितने भी मैं अब, अ, ये मैं अभी आपको वोकैब कराऊंगा, इसमें से अगर आपको पाँच भी आते हैं तो ये काफ़ी, अ, मतलब यूज़फुल होंगे आपके लिए, ठीक है। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये आपका सिनोनिम्स, ठीक है। तो सिनोनिम्स आपने, आपने बताना है इसमें। पहला है आपका डिवास्टेशन। डिवास्टेशन का मतलब आपने काफ़ी सुना होगा ये वर्ड, तो डिवास्टेशन का मतलब आपने सिनोनिम बताना है। तो डिवास्टेशन का मतलब होता है डिवास्टेट होना, मतलब एक तरीके से, तो डिवास्टेशन तो जिसके लास्ट में टी आई एन होता है वो क्या होता है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे टी आई एन वाला, ठीक है। और आपको पता है एक तो आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरफ भी जाते हैं, और टी आई एन वाले और क्या होते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है, हमने इसको सिनोनिम बताया ना। तो कंस्ट्रक्शन का मतलब तो होता है आपका निर्माण कार्य, और डिवास्टेशन का मतलब होता है बर्बादी टाइप की, या कहीं पे जैसे अगर बाढ़ आ गया या जो इस तरीके की बर्बादियाँ होती हैं, ठीक है। और सेपरेशन मतलब होता है अलग करना, फ्रस्ट्रेशन मतलब होता है किसी भी गुस्सा निकालना। तो इसका सही आंसर होगा जो आपका डिस्ट्रक्शन, ठीक है। डिस्ट्रक्शन मतलब बाधा उत्पन्न होना, ठीक है। तो डिवास्टेशन का मतलब भी एक तरीके से बाधा ही हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है पेनिशिया। पेनिशिया का मतलब क्या होता है, तो पेनिशिया आपको पता है, पेनिशिया को आपने काफ़ी बार पढ़ा।
तो जो आपका पेनिशिया है, पेनिशिया का मतलब आपने पढ़ा होगा क्योर फॉर ऑल, यानी सभी बीमारियों का इलाज जिससे होता है उसको हम लोग बोलते हैं पेनिशिया। पॉइजन का मतलब जहर, प्रेज का मतलब प्रशंसा करना, और एम्ब्रोजिया का मतलब क्या होता है, जो भगवान के लिए हम प्रसाद चढ़ाते हैं उसको हम लोग एम्ब्रोजिया बोलते हैं, ठीक है। यानी भगवान का जो फूड होता है, खाना होता है, उसको हम लोग एम्ब्रोजिया बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोपियस। कोपियस का मतलब होता है आपका बहुत ज़्यादा कोई चीज़ होती है, यानी अगर हम किसी चीज़ भी चीज़ की हम कॉपी कराते हैं तो बहुत ज़्यादा वो चीज़ें हो जाती हैं, तो प्लेंटीफुल इसका सही आंसर होगा, ठीक है। मैं फिर से कह रहा हूँ, जरूरी नहीं है कि आपको सभी चीज़ें आएँ, ठीक है। एनिग्मा, नेक्स्ट वर्ड है आपके पास एनिग्मा। एनिग्मा का मतलब होता है अट्रैक्टिव, रिडल, फेयर अप या ड्रीम। एनिग्मा का मतलब होता है पहेली, ठीक है, जिसको हम सुलझा ना पाएँ उसको हम लोग बोलते हैं एनिग्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है डेसिमेटेड। डेसिमेटेड का मतलब क्या होता है? डेसिमेटेड मतलब होता है आपका तबाह कर देना किसी भी चीज़ को, ठीक है। डेसिमेटेड मतलब होता है तबाह करना, तो डिस्ट्रॉइड होगा इसका सही आंसर। डैमेज नहीं होगा, वरीड नहीं होगा, कैप्चर्ड नहीं होगा, तो डिस्ट्रॉइड इसका सही आंसर है। डेसिमेटेड मतलब किसी भी चीज़ को बर्बाद करना, डिस्ट्रॉय करना। रिवाइल, रिवाइल का मतलब होता है आपका किसी को गाली वगैरह देना, ठीक है। तो इसका सिनोनिम क्या होगा आपका? एब्यूज़ करना, ठीक है। रिवाइल करना मतलब किसी को एब्यूज़ करना। वाइल का मतलब जो ये वाइल है ये एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है जो लोग ऐसे दुष्ट होते हैं, जो गंदी किस्म के लोग होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं वाइल। तो इसका सही आंसर होगा एब्यूज़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने सिनोनिम से ही रिलेटेड है। अभी आपने याद नहीं करना है, मैं फिर से कह रहा हूँ, जिसको आते हैं ठीक है, जिसको नहीं आते हैं, कोई नई चीज़ आपने याद नहीं करनी है, ठीक है। बस आपका एक ये मतलब एक टेस्ट के तरीके से लीजिए, सुनिए और साइड करिए, ठीक है। और ये वाला वर्ड तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इम्पेकेबल। आपने अपने एमए के सिलेबस में भी काफ़ी बार इसको सुना होगा। इम्पेकेबल का मतलब होता है इम्पेकेबल ब्यूटी, मतलब हम जिसमें कोई कमी नहीं निकाल सकते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं इम्पेकेबल ब्यूटी, यानी फॉल्टलेस। और रेक्टिफाई का मतलब क्या होता है? रेक्टिफाई का मतलब होता है किसी चीज़ को करेक्ट करना, ठीक है। एक होता है ratify, R A T I F I. Ratify मतलब होता है किसी में इम्प्लीमेंट करना, किसी चीज़ को आपका किसी में सुधार करना, या और दूसरा जो होता है रेक्टिफाई, रेक्टिफाई का मतलब होता है किसी चीज़ को करेक्ट करना। तो करेक्ट इसका सही आंसर है, हमने इस चीज़ को रेक्टिफाई कर दिया, मतलब हमने इस चीज़ को करेक्ट कर दिया। और रेटिफाई मतलब होता है इंप्लीमेंट करना, मतलब किसी चीज़ को लागू करना, वो होता है ratify, R A T I F Y, ठीक है। रेटिफाई मतलब किसी चीज़ को आपका लागू करना। नेक्स्ट आता है इम्पेकेबल का मतलब मैंने आपको बता ही दिया, ये स्पेलिंग टेस्ट में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा, इसमें यहाँ पे पी ई होता है, ठीक है। इम्पिकेबल हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है, इम्पिकेबल क्यों? क्योंकि हमने स्पेलिंग याद करनी है, प्रोनाउंसिएशन नहीं देखना है, हमने एग्जाम निकालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कंस्ट्रेंट। कंस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है आपका? बाधा, ठीक है, बाधा। ये एक बार Pgt में भी पूछा जा चुका है। तो कंस्ट्रेंट का मतलब होता है ऑब्स्ट्रक्ट। ऑब्स्ट्रक्ट मतलब ऑब्स्टिकल्स आना, हिंड्रेंसेस आ जाना, ये क्या होता है आपका बाधाएँ होती हैं, ठीक है, कंस्ट्रेंट हम इसको बोलते हैं। नेक्स्ट आता है आपका लिथार्जिक। ये भी वर्ड आपने काफ़ी सुना होगा। लिथार्जिक का मतलब होता है क्या? जो आपका लेजी होता है, he is a very lethargic person, मतलब जो बंदा लेजी होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? लिथार्जिक। तो ये थे कुछ सिनोनिम्स, ठीक है। अब आपने ये बस ये दो चार एंटोनिम है, बहुत फेमस फेमस में आपके लिए एंटोनिम है।
आ, मतलब ये काफ़ी फेमस है जो कि अक्सर पूछे जाते हैं। तो नॉन कन्फर्मिस्ट, नॉन कन्फर्मिस्ट का जो एंटोनिम होगा वो होगा आपका कन्वेंशनल। नॉन कन्फर्मिस्ट मतलब ये होता है जो अपने रीति रिवाजों को नहीं मानता है, ठीक है, मतलब वो बस भैया अपनी चलाएगा कहीं भी हो, तो हम उसको बोलते हैं नॉन कन्फर्मिस्ट, ठीक है। और इसका जो अपोजिट होगा वो क्या होगा, कन्वेंशनल, मतलब जो पुराने रीति रिवाजों को मानता है, ये बहुत कन्वेंशनल बनता है। और दूसरा क्या है, नॉन कन्फर्मिस्ट, आप खुद ही उसके आगे नॉन लगाए तो वो, वो तो खुद ही नेगेटिव हो गया। कन्फर्मिस्ट मतलब जो कन्फर्म चीज़ों को नहीं मानता है, जो चीज़ें पहले से चली आ रही होती हैं वो उनको नहीं मानता है, मतलब अपनी चलाता है, तो हम, हम उसको बोलते हैं नॉन कन्फर्मिस्ट। तो इसका अपोजिट क्या होगा आपका, वो इसका अपोजिट होगा आपका क्या, मैंने अभी आपको बताया कन्वेंशनल। नेक्स्ट आता है आपका मेलिएबल। मेलिएबल का मतलब होता है आपका जिस चीज़ को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है, जो चीज़ मैनेजेबल होती है, जो चीज़ चेंज करने योग्य होती है, जो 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 चीज़ समझाने से समझ जाए, जो चीज़ संभालने से समझ जाए, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, मेलिएबल। तो इसका जो अपोजिट होगा वो क्या होगा आपका, इंट्रैकेबल। इंट्रैकेबल, इंट्रैकेबल जिसका मतलब जिसको ट्रैक नहीं किया जा सकता, जिसको हम लोग ट्रैक नहीं कर सकते, जिसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते, कर सकते, जिसको हम लोग संभाल नहीं सकते, ठीक है। तो बस दो एंटोनिम और कुछ सिनोनिम मैंने आपको कराए थे, और फिल इन द ब्लैंक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो मैंने आपको बताया था वीडियो में, तो आपसे मैं फिर से कह रहा हूँ, जो आता है बहुत इनफ है, बहुत आप लोगों ने पढ़ा है, इसलिए ज़्यादा ग्रामर को लेकर ज़्यादा परेशान ना हो। ध्यान रखिएगा जो क्वेश्चन आपके गलत होंगे साल भर से पढ़ के, वो सभी के गलत होंगे, उसमें ज़्यादा नहीं सोचना। अब आप हल्के से अपना रेस्ट लीजिए, अपना आराम करिए, और छोटी छोटी चीज़ें जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, और फिर से कह रहा हूँ दो से लेकर पाँच बजे तक बैठने की आदत डालें, और उस बैठने की आदत में क्वेश्चन पढ़ने और उसके ऑप्शन देखने की आप आदत डालें, इतना इनफ होगा। और एक ओ एम आर की कॉपी आप ले आएँ, ठीक है, एक ही पन्ना या आप लोग आपस में बांट लें अगर आप लोग साथ में रहते हैं तो, वरना आप उसी एक पन्ने को अगर आप दो तीन दिन तक भी भरेंगे तो आपको एक ओ एम आर भरने की आदत रहेगी, ठीक है। दो से लेकर पाँच बजे तक आप ज़रूर बैठें। Thank you.